नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। हमारी जो सीरीज चल रही है वो है Plot चयन से लेकर भवन निर्माण तक और भवन निर्माण से लेकर गृह प्रवेश तक। इस सीरीज़ में मैं आप लोगों के लिए बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ और इस सीरीज़ को कंप्लीट करने के लिए मैं रूटीन में आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। और आज का विषय है floor slope, फर्श की ढलान। आपका Plot South facing दक्षिण मुखी है, तो ऐसे में आपको फर्श की ढलान कैसे करनी चाहिए। वैसे तो आपका Plot दक्षिण मुखी है तो ऑटोमेटिकली आपकी जो फर्श की ढलान है वो North से South की ओर आनी चाहिए, लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार जब भी फर्श की ढलान North से South की ओर आ जाती है तो उस घर के अंदर स्टेबिलिटी नहीं रहती, हमेशा परेशानी बनी रहती है, फाइनेंस की भी दिक्कत बनी रहती है और हेल्थ इश्यूज भी घर के अंदर बने रहते हैं। तो ऐसे में आपने करना क्या है, क्योंकि आपका Plot South facing है तो आपका Plot का साइज़ बड़ा है, तो ऐसे में आपने ध्यान रखना है जब आप अपने Plot के अंदर बिल्डिंग बनाएं तो आपकी बिल्डिंग वेस्ट में यानी पश्चिम दिशा में बने। आपने फ्रंट में भी ओपन एरिया रखना और बैक साइड में भी ओपन एरिया रखना है। ऐसे ही आपने East में यानी पूर्व दिशा में भी ओपन एरिया रखना है और पूरी बिल्डिंग आपने वेस्ट में बनानी है। तो ऐसे में आपने फर्श की ढलान कैसे करनी है? आपने फर्श की ढलान जो आपका अपना फ्रंट का भाग है यानी South का जो भाग है, South वेस्ट कॉर्नर से South East कॉर्नर की ओर फर्श की ढलान लेके आनी है। और ऐसे ही आपने बैक साइड में जो फर्श की ढलान लेके आनी है वो North वेस्ट कॉर्नर से North East कॉर्नर की ओर फर्श की ढलान लेकर आनी है। उसके बाद South East कॉर्नर से North East कॉर्नर की ओर फर्श की ढलान जानी चाहिए। वहाँ से पाइप के द्वारा यानी वहाँ पर आपकी एक जाली बन जाएगी, मेन हॉल बन जाएगा और वहाँ से आपका पाइप के द्वारा East की दीवार से पानी South East कॉर्नर से बाहर निकलना चाहिए। ऐसा करने से मेरा अपना ये मानना है कि आपके South facing Plot में फर्श की ढलान सही हो जाती है। और ऐसे ही जब आप अपने छत की ढलान करें तो छत की ढलान यानी जो टेरिस है उसका स्लोप आपका East में, North East में और North में ही आना चाहिए। यदि टेरिस का स्लोप भी आपका North से South की ओर आ जाता है तो वो भी आपको परेशान करेगा, आपके घर के अंदर कई प्रकार की परेशानी लाकर खड़ी कर देता है। आप वास्तुशास्त्र के अनुसार घर बना रहे हैं तो आपको इन बातों का जरूर ध्यान रखना है, क्योंकि मैं हमेशा ही आप लोगों को वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूं। और मेरे को vastu विजिट करते हुए 23 साल हो गए और जो मैं ये सीरीज़ लेकर आया हूँ, ये सीरीज़ इसलिए लेकर आया हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारी डेली की कॉल्स आती है भले ही मेरी वीडियो पर व्यूज़ कम हो, लेकिन मेरे पास इंक्वायरी इतनी है कि बहुत ज़्यादा। आप मेरी वास्तु की ये सीरीज़ देखकर भी अपने घर को बना सकते हैं और आप मेरे से भी कंसल्टेंसी ले सकते हैं। जैसे मैंने आपको स्लोप बताया कि सारा स्लोप आपका कहाँ जाएगा, North East कॉर्नर में, और North East कॉर्नर में मेन हॉल बनकर उसमें पाइप के थ्रू आपका East की दीवार के साथ साथ पानी South East कॉर्नर से बाहर निकल जाएगा। तो ऐसा करने से कोई भी वास्तु दोष नहीं लगता। आपने अपने यहाँ पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग टैंक बनाना है तो वो North सेंटर से North East की ओर और East सेंटर से North East की ओर बना सकते हैं और सारा rain water rain water harvesting tank में उतार सकते हैं। ऐसा करने से आपका South facing Plot का वास्तु सही हो जाता है। कौन सा वास्तु सही हो जाता है? साउथ फेसिंग घर का स्लोप का, floor slope का वास्तु सही हो जाता है। इसी के साथ मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, जो मैप आपने बनवाया है उस मैप को आप एक बार वास्तु कंसल्टेंट से ज़रूर चेक करें ताकि आपके मैप के अंदर किसी भी प्रकार की कोई कमी ना हो, क्योंकि ज़िंदगी में मुश्किल से एक घर बनता है और वो घर भी गलत बन जाए तो वो व्यक्ति माथे पर हाथ धर के बैठ जाता है कि मेरे साथ ऐसा क्या हुआ, ऐसा मैंने क्या गलत किया जिस, जिसके कारण मेरे साथ ऐसा हो रहा है। तो ऐसे में मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने मैप को वास्तु कंसल्टेंट से ज़रूर चेक करें और आप हमारे यहाँ से अपना मैप ऑनलाइन भेजकर सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से मैप भी बनवा सकते हैं। हमारे यहाँ जो भी मैप बनाए जाते हैं वो सिर्फ वास्तुशास्त्र के अनुसार ही बनाए जाते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव लिखा है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी यह पुस्तक मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपके घर को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इन वीडियो को इस तरीके से फैलाएँ ताकि ये सीरीज हर व्यक्ति के पास पहुँच जाए। मेरी इन वीडियो को इस प्रकार से फैलाएँ कि जो व्यक्ति अपना घर बना रहा है तो वो एक बार इन वीडियो को ज़रूर देखें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं, क्योंकि मेरी जो ये सीरीज है Plot चयन से लेकर घर निर्माण तक और घर निर्माण से लेकर गृह प्रवेश तक, इसकी सारी वीडियोस आपके पास कंटिन्यू आती रहे, इनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।